Reasoning Puzzles के पार्ट थ्री में हम देखेंगे फ्लोर बेस्ड अरेंजमेंट से एक और एग्जाम्पल, और ये एग्जाम्पल जो होगा आपका एग्जाम लेवल का है, थोड़ा टफ क्वेश्चन है, फिर भी हम इसे देखेंगे कैसे आसानी से सॉल्व करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हेलो, मेरा नाम चंद्रहास है, Study Smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, Reasoning Puzzles से अभी तक हमने कई सारे वीडियोस देख लिए हैं, तो अगर आपने अभी तक वो सारे वीडियोस नहीं देखे हैं तो यहाँ पे मैं नीचे लिंक दे रहा हूँ जिस पे क्लिक करके आप सभी वीडियोस को देख सकते हैं। अगर आप मोबाइल पे हैं तो यहाँ पे आपको कॉर्नर में लिंक मिल जाएगा जिस पे क्लिक करके आप वो सारे वीडियोस देख सकते हैं। बेसिक वीडियोस हैं जिससे आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है बहुत ही अच्छी होगी। आज हम देखेंगे फ्लोर बेस्ड अरेंजमेंट से एक एग्जाम लेवल का क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, तो आपको इनसे डरना नहीं है, बस आपको राइट अप्रोच अपनी लगानी है और आसानी से ये भी सॉल्व हो सकते हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए स्टार्ट करते हैं। चलिए मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ। There are five managers Manpreet, Prateek, Kunal, Sumit and Tilak who lives in five storey building. पांच मैनेजर्स हैं जिनके नाम दिए गए हैं और वो किसी पांच मंजिला इमारत में रहते हैं। पिछली बार जो हमारी नंबरिंग थी वो सात मंजिल की थी, लेकिन ये पाँच नंबर की बिल्डिंग है। अब यहाँ पे और आगे क्या पढ़ रहे हैं कि the lower most floor is number one and the top most floor is numbered five, कि जो सबसे नीचे वाला फ्लोर है वो नंबर एक है और जो सबसे ऊपर वाला है वो नंबर पाँच है। तो हमको नंबरिंग पता चल गई फ्लोर की कैसे करनी है। सबसे ऊपर वाला पाँच होगा तो उसके नीचे वाला चार, उसके नीचे तीन, फिर दो और फिर एक। ठीक है, ये आपके फ्लोर्स दे दिए गए आपको। इसके बाद आप पढ़िए क्या लिखा हुआ है। Each managers like pet dog, parrot, cow, cat, rabbit, but not necessarily in the same order. जितने भी मैनेजर्स हैं सबको एक कोई ना कोई पेट पसंद है। यहाँ पे उन पांचों पेट्स के नाम दिए गए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि जैसे नाम लिखा हुआ है वैसा ही ये ऑर्डर दिया गया है। And each manager works in different company, Apple, Motorola, Vodafone, L G and Samsung, कि सभी जो मैनेजर्स हैं वो पांच डिफरेंट कंपनीज में अलग-अलग काम भी करते हैं। तो यहाँ पे आपको देखिए टोटल क्या है कि आपको सबसे पहले तो इनके फ्लोर को अरेंज करना है कि कौन से फ्लोर पे कौन रहता है, उसके साथ साथ आपको ये भी अरेंज करना है कि उनको कौन से पेट पसंद है, उसके साथ ये भी अरेंज करना है कि वो कौन सी कंपनी में काम करते हैं। तो टोटल अगर देखा जाए तो क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, पहले फ्लोर लिखा है, इसके बाद मैं लिख लेता हूँ कि बीच में यहाँ पे हम पर्सन्स को डालेंगे, उसके बाद फिर पेट और उसके बाद फिर उनकी जो भी कंपनी रिलेटेड है उसे हम डालते हैं। ठीक है, इसे मैं सेपरेट कर लेता हूँ यहाँ पे।
चलिए अब आगे पढ़ते हैं, इसके बाद हमारा क्वेश्चन स्टार्ट होता है। अब क्वेश्चन पढ़ेंगे हम उसी हिसाब से इसे फिल करेंगे। Manpreet works in Samsung and lives on a lower most floor. कि मनप्रीत कहाँ पे काम करता है? सैमसंग में, और सबसे नीचे के फ्लोर पे रहता है। सबसे नीचे का कौन फ्लोर सा है? वन। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कौन रहता है? मनप्रीत। मनप्रीत कहाँ पे काम करता है? वो कंपनी का नाम है सैमसंग। देखिए उससे रिलेटेड जो पेट है वो नहीं दिया गया है, ठीक है, केवल कंपनी दिया गया है और कौन से फ्लोर पे है ये दिया गया है, ये हमने लिख लिया। ओके, आगे पढ़िए। The manager who lives on the top most floor does not like cow और पैरेट। मतलब जो सबसे ऊपर पांचवें फ्लोर पे रहता है उसे काऊ और पैरेट नहीं पसंद है, ठीक है। तो यहाँ पे आप बगल में कमेंट का सेक्शन रखिए जहाँ पे आप ऐसे लिख सकते हैं कि यहाँ पे काऊ और पैरेट नहीं आ सकते हैं, ठीक है। अब ये जो मैं यहाँ पे पूरा नाम लिख रहा हूँ इसे भी आप समय कम कर सकते हैं, अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग है अच्छी तो आप केवल इनिशियल्स ही लिखिए तो आपको समय थोड़ा कम लगेगा। आगे देखिए पढ़ते हैं। Sumit works in Vodafone and like cow. कि सुमित कहाँ पे काम करता है? वोडाफोन में, और क्या पसंद है उसे? काऊ। तो इतना आपको एक बात समझ में आ गई होगी कि सुमित कहाँ नहीं हो सकता, पहले नंबर पे तो सुमित जा नहीं सकता। क्यों? क्योंकि पहले नंबर पे मनप्रीत है। पांचवें नंबर पे भी सुमित नहीं जा सकता है, ऐसा क्यों? क्योंकि सुमित को क्या पसंद है? काऊ, और काऊ पांचवें नंबर पे नहीं जा सकती है। इसका मतलब है कि सुमित या तो चौथे फ्लोर पे रहेगा या तो तीसरे पे या तो दूसरे पे, लेकिन किस पे ये हमको अभी नहीं पता है, हम डिसाइड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो आप ये अरेंजमेंट कहीं भी लिख लीजिए कि क्या इनका अरेंजमेंट है। तो क्या है, सुमित है जिसको क्या पसंद है? काऊ पसंद है, और कहाँ पे काम करता है वो? वोडाफोन में काम करता है। अगर आगे कहीं पे हिंट मिलता है तो हम इसे यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात होगी क्या कि हम इसे क्या अरेंज नहीं कर सकते हैं। तो देखिए अगर हम यहाँ पे तीन कॉलम्स और बना लें इस तरह के, जैसे हमने यहाँ पे बनाए हैं, तीन और ड्रॉ कर लें डायग्राम, तो बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाएगा, ठीक है। उस तरह फिर आप कंफ्यूज हैं क्योंकि हमको कुछ नहीं पता है कि सुमित कौन से फ्लोर पे है। आगे पढ़िए, अगर तब पर भी कोई हिंट नहीं मिलता है तो हमारे पास यही एक रास्ता बचेगा। आगे हम पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। The one who likes parrot does not live below the person who likes dog. कि जिसे पैरेट पसंद है वो उस पर्सन के नीचे नहीं रहता है जिसे डॉग पसंद है। तो अब यहाँ पे किसे पैरेट पसंद है और किसे डॉग पसंद है कोई आइडिया नहीं है, तो मैं यहाँ पे ऐसे लिख लेता हूँ कि जिसे पैरेट पसंद है वो क्या होगा, हमेशा डॉग वाले से ऊपर ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे पढ़ते हैं। The one who works in Motorola likes cat and lives on an even numbered floor. कि जिसे कैट पसंद है, जो मोटोरोला में काम करता है उसे कैट पसंद है और वो किसी इवन नंबर के फ्लोर पे रहता है। मतलब वो किस पे रहेगा, या तो वो दो पे रहेगा या तो वो चार पे रहेगा। यही आपका एक कैचिंग पॉइंट हो सकता है जहाँ से आप डिसाइड कर सकते हैं। देखिए अब आपके पास दो पोजीशंस आ जाती हैं तो इन दो पोजीशंस को लेके आप दो डायग्राम बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा होगा, आसान हो सकता है आपके लिए, ठीक है। क्योंकि अब अभी तक सुमित को अगर हम लेके चलेंगे तो तीन डायग्राम बनाना पड़ेगा, लेकिन अगर हम इस पर्सन को सिलेक्ट करते हैं तो हमको बस एक डायग्राम और ड्रॉ कर लेना है और उसके बाद हम सारी नंबरिंग यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए एक डायग्राम यहाँ पे और ड्रॉ कर लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसी के नीचे थोड़ा सा और इस लाइन को बढ़ा लेते हैं, जिससे हमको बार बार कहीं लिखने की और ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये क्या है, पाँच चार तीन दो एक। सबसे नीचे वाले पे कौन है, सबसे नीचे है हमारा मनप्रीत, उसे आप लिख लीजिए। यहाँ पे वो सैमसंग कंपनी में काम करता है। और कोई अरेंजमेंट ऊपर हुआ है देखिए, तो और कोई भी अरेंजमेंट यहाँ ऊपर हुआ नहीं है। अब हम अरेंज क्या करने जा रहे हैं, उस पर्सन को जिसे मोटोरो जिस जो मोटोरोला में काम करता है और जिसे कैट पसंद है। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं कि सेकंड नंबर पे इसमें कि इसे क्या पसंद है, कैट पसंद है, और कहाँ काम करता है, मोटोरोला में। ठीक है, नेक्स्ट हम चौथे नंबर पे मान लेते हैं कि क्या इसे कैट पसंद है और ये क्या काम करता है, मोटोरोला में काम करता है। ठीक है, तो हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज़ ही थी इस पर्सन के लिए, या तो वो दो पे हो सकता था या तो चार पे, तो हमने दोनों पे ही इसे फिट कर दिया है। अब आगे पढ़ते हैं हम, क्या लिखा है, Tilak lives on an odd numbered floor and likes rabbit. कि तिलक कहाँ रहता है, किसी ऑड नंबर के फ्लोर पे रहता है और उसे रैबिट पसंद है। तो ऑड नंबर के फ्लोर पे कहाँ हो सकता है, या तो वो तीन पे जा सकता है या तो वो पाँच पे जा सकता है, लेकिन कहाँ पे जाएगा ये भी हम बता नहीं सकते हैं। आगे पढ़ते हैं, देखिए Kunal works in L G and lives just above the person who likes cat. कि कुणाल कहाँ काम करता है, एल जी में, और वो कहाँ पे रहता है, उस पर्सन के ठीक ऊपर जिसे कैट पसंद है। तो कैट यहाँ पे अगर हम देखते हैं पहले में, तो कैट किसे पसंद है, तो कैट यहाँ दूसरे नंबर पे जो रह रहा है पर्सन उसे पसंद है, तो इसके ठीक ऊपर कौन रहेगा, कुणाल। और कुणाल के बारे में क्या जानकारी है कि वो एलजी कंपनी में काम करता है। ठीक है, दूसरे में देखेंगे तो कैट किसे पसंद है, चौथे वाले को, तो उसके ऊपर कौन होगा, कुणाल, और वो कहाँ काम करता है, एलजी कंपनी में काम करता है। तो ये हमने फिट कर लिया। तो हम देखते हैं क्या है कि इसके ठीक ऊपर वाला जो भी स्टेटमेंट था तिलक को लेकर के कि वो ऑड नंबर फ्लोर पे रहता है, तो अब इस कंडीशन में देखिए पहले ही जो पेज हम पहला जो हमने बनाया डायग्राम उसमें कि अब केवल एक ही प्लेस बचता है जो ऑड नंबर पे है, वो है पाँच। तो यहाँ पे कौन रहेगा, तिलक। तो हम यहाँ पे इसे अब आसानी से डाल सकते हैं। तो कहने का मतलब इतना है कि आप एक एक लाइन को पढ़ते चलिए, जो भी आपको हिंट मिल रहा है उसे आप लिख लीजिए, और वो हो सकता है कि आपको आगे काम में है, मतलब तुरंत ऐसा घबराने की जरूरत नहीं कि अब तो कुछ पता ही नहीं चलेगा कौन कहाँ रह रहा है, कैसे करेंगे। सब कुछ आप नोट डाउन करते रहिए। और एक चीज़ तो ये छोटी सी समझ के रखिए कि जो भी आपको अरेंजमेंट दिया गया है उसका आंसर तो है ही, बिना आंसर का वो अरेंजमेंट तो होगा नहीं। तो अरेंजमेंट दिया गया है तो आप उसे सॉल्व भी कर सकते हैं, बस अपना कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा बढ़ा के रखिए और छोटी छोटी चीज़ों को समझिए। तो तिलक कहाँ पे रहता है, ऑड नंबर फ्लोर पे, और क्या पसंद है उसे, रैबिट। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं क्या, रैबिट।
नेक्स्ट अगर हमने क्या कुणाल को पाँचवें नंबर पे फिल कर दिया तो कि इस वाले केस में तीसरे नंबर की पोजीशन खाली होती है, यहाँ पे तिलक रह सकता है। क्यों तीसरे नंबर पे ही क्यों? क्योंकि तिलक ऑड नंबर पे ही रहेगा और इसे पसंद क्या है? रैबिट। इतनी बात आपको समझ में आई? I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं क्या कि ये जो सुमित वाला हमारा एक स्टेटमेंट है ये कहाँ पे फिट बैठता है। अब ये जो सुमित वाला स्टेटमेंट है इसमें आपको नाम भी पता है, क्या पता है, पेट भी पता है और कौन सी कंपनी में काम करता है ये भी। मतलब अब आपको कोई ऐसी रो ढूंढने जहाँ पे या कोई ऐसा फ्लोर ढूंढने जहाँ पे ये तीनों पोजीशन ही ब्लैंक हों, वहीं पे सुमित फिट हो सकता है। तो अगर हम पहले डायग्राम की बात करें तो यहाँ पे देखिए चौथे नंबर की जो पोजीशन है या रो है वो पूरी की पूरी खाली है। यहाँ पे देखिए ना तो पर्सन है, ना तो पेट है, ना तो कंपनी है, बाकी और सब में कुछ ना कुछ वैल्यू ज़रूर फिल है। तो यहीं पे कौन आ सकता है? सुमित आ सकता है। और इसे पसंद क्या है? काऊ। और ये कहाँ काम करता है? वोडाफोन में। नेक्स्ट अगर देखते हैं हम दूसरे डायग्राम में तो यहाँ पे कौन सा प्लेस खाली है ऐसा? तो सेकंड नंबर का जो फ्लोर है उसमें ऐसा खाली है कि यहाँ पे ना तो पर्सन है, ना तो पेट है, ना तो कोई कंपनी है। तो यहाँ पे कौन आएगा? सुमित, क्योंकि उसके लिए हमको पूरी जानकारी प्रोवाइडेड थी। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं सुमित की डिटेल। ठीक है, अब क्या कंडीशन बची है? अब एक कंडीशन हमारी ये बची हुई है पैरेट और डॉग वाली, कि जो जिसे पैरेट पसंद है वो डॉग के नीचे नहीं आ सकता है। तो अगर हम पहले वाले डायग्राम में देखें तो ऐसी कंडीशन कहाँ पे आ सकती है? देखिए ऊपर तो रैबिट हो गया, फिर काऊ हो गया, तो जाहिर सी बात है पैरेट को तीसरे नंबर पे होना होगा तभी चौथे नंबर पे डॉग हो सकता है, क्योंकि पैरेट को हमेशा ऊपर होना होगा। तो यहाँ पे हम भर देते हैं क्या? पैरेट, और नीचे क्या जाता है? डॉग। चलिए दूसरे डायग्राम में देखते हैं। तो यहाँ पे भी देखिए या तो पांचवीं वाली पोजीशन खाली है पेट की या तो पहली वाली, और पैरेट को हमेशा ऊपर आना है तो पहले नंबर पे पैरेट तो आ नहीं सकता है क्योंकि फिर डॉग ऊपर हो जाएगा। और डॉग को अगर हम यहाँ पे भर देते हैं तो पैरेट को यहाँ पे भरना होगा पाँचवें नंबर पे, और हमको पता क्या है कि पाँचवें नंबर पे पैरेट नहीं आ सकता। इसका मतलब क्या है, नीचे वाला जो अरेंजमेंट है वो क्या है, गलत है, ये सही नहीं है जो ऊपर हम बना रहे थे, यही अरेंजमेंट हमारा काम करेगा। अब ये हमको पता चल गया कि ऊपर वाला अरेंजमेंट सही है, तो बाकी की जो मिसिंग वैल्यूज़ हैं वो आप फिल कर लीजिए। जैसे यहाँ पे पर्सन्स में फिल कर लीजिए, चार पर्सन्स हो गए हैं, तो यहाँ दूसरे नंबर पे कौन आएगा, देखिए प्रतीक बाकी रह गया है, तो ये दूसरे नंबर पे कौन आ जाएगा, प्रतीक। ठीक है, और यहाँ पे पेट्स सारे हो गए हैं, फिल कर लिए हैं। कंपनी बाकी है कौन सी, तो देखिए कौन कौन सी कंपनी यहाँ दी हुई है, एप्पल। तो एप्पल कंपनी यहाँ पे बाकी हुई है, तो हमने यहाँ पे फिल कर लिया, कंपनी का नाम क्या है, एप्पल। ये हमारा अरेंजमेंट क्या हुआ, कंप्लीट।
कैसे कंप्लीट हुआ? अगर आप इसे केवल और केवल एक डायग्राम लेके करते, बहुत सारे कमेंट भी करते तो हो सकता है आप कर लेते, लेकिन टाइम लगता। लेकिन अगर आप इस तरीके से करते हैं समझ के थोड़ा सा, ओके, तो आपको कम समय भी लगेगा और बहुत ज़्यादा तकलीफ भी नहीं होगी, बहुत ज़्यादा दिमाग भी नहीं चलाना होगा और ईजिली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। हालांकि सॉल्व होने के बाद तो हर एक क्वेश्चन बहुत ही ईजी लगता है, लेकिन इस तरह के अगर क्वेश्चंस आते हैं तो आप खुद से ट्राई करिएगा, तभी आपको समझ में आ पाएगा कि क्या फ़र्क होता है। जब आप खुद से करते हैं, जब आपको पता नहीं होता है, उसके बाद जब आप वीडियो देखते हैं तो क्या आपको फ़र्क नज़र आता है। ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा अरेंजमेंट। अब इसी पे आधारित आपसे कुछ क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे, उन क्वेश्चंस को भी हम देख लेते हैं, तो ये हमारा पूरा ये वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से और देख, देखते हैं कैसे उन्हें आंसर करना है। चलिए क्वेश्चंस देख लेते हैं क्या यहाँ पे दिए हुए हैं। पहला क्वेश्चन देखिएगा, लिखा है which of the following combination is true. अब आपको बताना क्या है कि इनमें से कौन सा कॉम्बिनेशन आपका ट्रू होगा। तो कॉम्बिनेशन की बात की जा रही है, इसमें जो एक माइनर गलती होती है कई लोगों से हो जाती है कि लोग केवल दो वैल्यूज़ को ही मैच करते हैं। जैसे यहाँ पे अगर देखें तो कुणाल एलजी, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कुणाल और एलजी सही होगा, तो सोचते हैं तीसरा वाला तो अपने आप ही सही हो जाएगा और वो ऐसे पहले ही ऑप्शन को टिक करके चले आएंगे कि यही करेक्ट स्टेटमेंट है, जबकि ऐसा होता नहीं है। हालांकि ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि सबसे होती है गलती, लेकिन कुछ लोगों से होती है। तो उनके लिए मैं कह रहा हूँ कि आपको तीनों वैल्यूज़ या जितनी भी वैल्यूज़ आपको दी जाती हैं सबको प्रॉपर चेक करना होता है, कोई भी शॉर्टकट काम नहीं करता है। ठीक है, वैसे तो आपने अगर खुद से ये बनाया होगा तो आपको ज़्यादातर चीज़ें याद भी रहती हैं और तो बार-बार आपको टेबल में देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। फिर भी मैंने यहाँ पे टेबल लगा दी है ताकि कोई कन्फ्यूज़न ना हो। तो चलिए देखते हैं कौन सा कॉम्बिनेशन ट्रू है, कुणाल, एलजी और डॉग। तो आप देखेंगे कुणाल को पैरेट पसंद है तो ये गलत हो गया। प्रतीक सैमसंग कैट, प्रतीक आप देखेंगे कैट देखेंगे सही है, लेकिन कंपनी कौन सी है, मोटोरोला, लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है सैमसंग, तो ये भी गलत। तिलक एप्पल पैरेट, तिलक कहाँ काम करता है एप्पल में, लेकिन उसे पसंद क्या है रैबिट, पैरेट नहीं, तो ये भी क्या हो गया गलत। मनप्रीत मोटोरोला डॉग, तो मनप्रीत कहाँ काम करता है सैमसंग में काम करता है, ना कि मोटोरोला में। डॉग तो पसंद है लेकिन मोटोरोला में काम नहीं करता, तो ये भी कॉम्बिनेशन गलत है। सुमित वोडाफोन काऊ, ये हमको क्वेश्चन में भी दिया गया था अगर आपको याद हो, सुमित वोडाफोन काऊ, यहाँ पे आपको मिल भी जाता है सुमित काऊ वोडाफोन, तो ये आपका सही है। ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं which of the following combination is false, कि इनमें कौन सा कॉम्बिनेशन फॉल्स है। और अच्छा हो सकता है कुछ लोगों के मन में कई बार ऐसे भी डाउट हो जाते हैं जो पूछते हैं कि मान लीजिए आपने ऐसे बनाया हुआ है कि पहले पर्सन है फिर पेट है फिर कंपनी है, लेकिन यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया है पहले पर्सन है फिर कंपनी है फिर पेट है। तो यहाँ से आपको ये नहीं करना है कि हमने गलत फॉर्मेट में बनाया है इसलिए ऐसा है, इसकी फॉर्मेटिंग से कोई मतलब नहीं, आप फ्लोर को भी कहीं उठा के दूसरी तरफ रख सकते हैं, बस उसका जो कॉम्बिनेशन है वो सही होना चाहिए कि हर पर्सन को की पसंद क्या है, कौन सी कंपनी में काम करता है, कौन से फ्लोर पे है, वो सारी चीज़ें मैच करनी चाहिए। फिर पर्सन पहले है या पेट पहले है, इससे कोई मतलब नहीं है। अब आपको बताना क्या है कि कौन सा कॉम्बिनेशन फॉल्स है। तो आप पांच ऑप्शंस दिए गए हैं, तो इनमें से चार तो आपके गलत होंगे, मतलब वो कॉम्बिनेशन सही होंगे लेकिन आंसर में चार गलत होंगे। एक कॉम्बिनेशन होगा जो फॉल्स होगा, वही आपका करेक्ट आंसर होगा। तो आपको गलत वाला निकालना है। जैसे कुणाल एलजी पैरेट, तो आप देखेंगे कुणाल पैरेट एलजी, ये तो आपका कॉम्बिनेशन सही है लेकिन आंसर गलत है। प्रतीक मोटोरोला कैट, तो प्रतीक कैट और मोटोरोला ये भी कॉम्बिनेशन सही है लेकिन आंसर गलत है। तिलक एप्पल और पैरेट, तो देखेंगे तिलक को क्या पसंद है, रैबिट ना कि पैरेट, तो ये आपका कॉम्बिनेशन गलत है। तो राइट आंसर कौन सा होगा, थर्ड वाला, क्योंकि आपको गलत कॉम्बिनेशन ही छांटना था। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा हुआ है, who among the following likes dog, कि डॉग किसे पसंद है। तो टेबल में से आप देख लीजिए डॉग किसे पसंद है, तो डॉग ये मनप्रीत को पसंद है, तो यहाँ से आप ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, फोर्थ नंबर का option Manpreet is right answer. ठीक है, इन केस अगर मनप्रीत का नाम यहाँ पे नहीं लिखा होता तो एक ऑप्शन आपको नन ऑफ दीज का जरूर मिलता, तो वही आपको टिक करना होगा। नेक्स्ट देखते हैं क्या लिखा है, which of the following is the correct statement. आपको इसमें से कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है वो छांटना है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, आपको हर एक स्टेटमेंट को पढ़ना होगा, कुछ स्टेटमेंट्स इसमें से गलत होंगे और एक ही आपका सही होगा, तो वही आपका आंसर होगा। इन केस अगर चारों आपके गलत होते हैं तो नन ऑफ दीज आपका ऑप्शन सही होता है। देखिए पहला क्या लिखा है, Prateek lives on the top most floor, कि प्रतीक सबसे ऊपर के फ्लोर पे रहता है, जो कि क्या है, गलत है, सबसे ऊपर तिलक रहता है। सुमित लाइक्स पैरेट, लेकिन सुमित को क्या पसंद है, काऊ, तो ये भी गलत हो गया। तिलक वर्क्स इन मोटोरोला, लेकिन तिलक कहाँ पे काम करता है, एप्पल में काम करता है, तो ये भी क्या हो गया, गलत। मनप्रीत लाइक्स डॉग, जी हाँ यही आपका क्या होगा, सही आंसर होगा, हमने पिछले क्वेश्चन में भी देखा था, तो ये आपका फोर्थ नंबर का ऑप्शन सही होगा। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा हुआ है, how many persons lives between Tilak and Prateek, कि तिलक और प्रतीक के बीच में कितने लोग रहते हैं। तो तिलक है पांचवें नंबर पे और प्रतीक है दूसरे नंबर पे, कितने लोग हैं बीच में, दो। तो आपको दो ऑप्शन देख लेना कौन सा है, तीसरा वाला ऑप्शन आपका सही है और यही आपको टिक करना है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ में, और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज इसे सब्सक्राइब करिए, जिससे मेरे द्वारा मिलने वाली सारी वीडियोस आपको डेली मिलती रहेंगी और आपके एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन और भी अच्छी हो सकेगी। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए have a nice day and bye.